Hello guys, welcome back to this Become English Champion YouTube channel. तो आज इस वीडियो में हम इलेक्शन से जुड़ी हुई लास्ट न्यूज़ रीड करेंगे और अपनी english को इम्प्रूव करेंगे। तो सीधा शुरू करते हैं आज की वीडियो को। लेकिन उससे पहले अगर आप में से कोई भी english सीखना चाहता है बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप, बेसिक से लेकर एडवांस्ड लेवल तक, with more than 500 videos, language होगी हिंदी टू english, तो इसके लिए आप मेरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। इसके लिए become English champion app download कर सकते हैं आप प्ले स्टोर से, या फिर नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो सबसे पहले हेडलाइन लिखा हुआ है कैंपेन सीजन। कैंपेन का मतलब क्या होता है? चुनाव प्रचार, या फिर जिसको हम हिंदी अगर एग्जैक्ट बताऊं तो अभियान इसको कहा जाता है। जैसे ट्री प्लांटेशन कैंपेन, पौधारोपण अभियान, उसी तरह से ये इलेक्शन का कैंपेन चल रहा था जो, तो अभियान जो है इलेक्शन मांगने की जो प्रक्रिया है, तो ये जो मौसम है एंड्स, ये ख़त्म होता है और कह सकते हो ख़त्म हुआ। तो कैंपेन सीजन, चुनाव प्रचार का मौसम, सब्जेक्ट, एंड्स वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, मतलब समाप्त हुआ। तो ये प्रेजेंट इंडेफिनिट में हेडलाइन लिखी है। कैंपेन सीजन सिंगल सब्जेक्ट है, इसीलिए एंड के साथ लगा दिया एस। आगे लिखा है लास्ट लैप, तो आखिरी फेस है। लैप मतलब है यहाँ पे फेस यानी कि चरण। जैसे इलेक्शन 7 फेसेस में हुआ है, तो अभी 7वां फेस रह गया, लास्ट फेस, तो ये लैप बोलते हैं इसको, हिंदी में कह सकते हैं चरण। तो आखिरी चरण है टू डिसाइड, डिसाइड करने का 57 सीट्स को, मतलब 57 सीट्स किसको मिलेंगी, तो उसका ये लास्ट लैप है, आखिरी चरण है। तो क्लियर हो गया है सारा आपको। तो चुनाव प्रचार का मौसम समाप्त हुआ और ये आखिरी चरण है 57 सीट्स को डिसाइड करने का। आगे लिखा है sub heading the seventh and the last phase, तो सातवां और आखिरी फेज जो है, चरण जो है, किसका? ऑफ वोटिंग, वोटिंग का मतलब मतदान। वोटिंग किसको कहा जाता है? मतदान, वोट देने का। तो will be held, ये होगा, सातवां और आखिरी चरण मतदान करने का होगा इन 8 स्टेट्स, 8 राज्यों में एंड यूनियन टेरिटरीज में जो यूटी होती हैं। तो यहाँ पे रूल कौन सा यूज़ हुआ है आप ये देखिए, will be, Will be के बाद हमने यहाँ पे हेल्ड लगा रखा है वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो ये पैसिव वॉइस हो गया। तो the seventh and last phase of voting, ये सारा ऑब्जेक्ट का काम करेगा। Will be लगा है, फिर हेल्ड, कोई मीटिंग का होना, किसी भी चीज़ का होना, इवेंट घटना का होना, वो होल्ड होता है, होल्ड की थर्ड फॉर्म हेल्ड। तो ये होगा 8 स्टेट्स में और यूटीज़ में। वाराणसी, वाराणसी के बाद देखिए कोमा लगा दिया, ये कोमा है यहाँ तक। तो वाराणसी इज, वाराणसी है, अमंग में से, अमंग मतलब किसी चीज़ में से, जैसे बिटवीन मतलब दो के बीच में और अमंग मतलब दो से ज़्यादा कोई चीज़ है उनमें से। The constituencies, constituencies क्या होता है, हमने पिछली कई वीडियोस में इस वर्ड को कवर किया है। चुनाव क्षेत्र, जहाँ पर चुनाव हो रहे हैं उनको बोलते हैं कॉन्स्टिट्यूएंसीज। तो वाराणसी भी उनमें से है, कौन किन में से, कॉन्स्टिट्यूएंसीज में से, चुनाव क्षेत्रों में से। वाराणसी सब्जेक्ट है, इज लगा हुआ है, अमंग एक प्रेपोजिशन है और फिर अदर वर्ड्स। और वाराणसी के बाद कोमा लगा के इसके बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं कि वाराणसी कौन सा, वेयर जहां पर the prime minister is seeking, जहां पे प्रधानमंत्री मांग कर रहे हैं, सीक मतलब होता है मांगना, तो मांग कर रहे हैं री इलेक्शन, फिर से चुनाव की, फॉर अ थर्ड टर्म, तीसरे कार्यकाल में के लिए। टर्म का मतलब होता है कार्यकाल, जैसे अभी दो बार मोदी जो है प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं तो इनको बोलेंगे 2 टर्म्स। अब ये तीसरा टर्म है, तीसरा कार्यकाल है, तो इसके लिए वो सीक कर रहे हैं री इलेक्शन। तो क्लियर हो गया। तो सीक री इलेक्शन का मतलब होता है फिर से चुनाव मांगना, और थर्ड टर्म मतलब होता है तीसरा कार्यकाल। और ये टेंस कौन सा हुआ, प्राइम मिनिस्टर सब्जेक्ट, सीकिंग लगा हुआ है, आईएनजी लगा है, तो प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। तो सारा क्लियर हो गया। अब आ जाइए मेन न्यूज़ की तरफ। ये the Hindu newspaper है, आज है 31 मई 2024। तो कल यहाँ पे हमारे यहाँ पे इलेक्शन है 1 तारीख को, तो इसीलिए ये वीडियो बना रहा हूँ। तो देखिए यहाँ पे ये अभी देख लेते हैं the final push, मतलब आखिरी अपना दाव चला रहे हैं ये। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी एड्रेसेस, तो ये एड्रेस कर रहे हैं। एड्रेस मतलब होता है संबोधित करना। कई लोगों को संबोधित नहीं पता, तो संबोधित का मतलब होता है अगर मैं किसी मान लो बुज़ुर्गों के लिए एक भाषण तैयार कर रहा हूँ, उनके लिए वहाँ पे कुछ कर रहा हूँ, तो मैं बोलूँगा मैं बुज़ुर्गों को संबोधित करूँगा। अगर मैं बच्चों के लिए कुछ कहने के लिए वहाँ जा रहा हूँ तो मैं बच्चों को संबोधित करूँगा। अगर मैंने टीचर्स के लिए कोई इवेंट रखा है तो मैं टीचर्स को संबोधित करूँगा। तो खास किसके लिए जो भी किया जाता है तो हम बोलते हैं एड्रेस करना। तो कांग्रेस लीडर राहुल गांधी एड्रेसेस, तो ये जो है प्रेजेंट इंडेफिनेट है, एड्रेसेस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो ये हेड एक तरह से सब हेडिंग होती है, तो प्रेजेंट इंडेफिनेट में है।
तो ये संबोधित इन्होंने किया पब्लिक मीटिंग को एट कहाँ पे, शहीद भगत सिंह नगर, तो इस नगर में। फिर लिखा हुआ है दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल, तो जो ये है holds a road show in Patiala. तो इन्होंने होल्ड किया, होल्ड का सीधा सा मतलब है इन्होंने एक तरह से ऑर्गेनाइज करा road show. Prime Minister Narendra Modi holds a mess at a public meeting, तो इन्होंने एक मेस होल्ड किया। अब ये मेस क्या होता है, तो ये मैं आपसे चाहूँगा कि आप इसका मतलब मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, क्योंकि आप लोग जब तक थोड़ा सा इन्वॉल्व नहीं होंगे ना तो मज़ा नहीं आएगा। तो आप मुझे बताएं कमेंट सेक्शन में, ये वर्ड हमने पहले भी न्यूज़ में कई बार कवर किया है, तो बताइएगा ये क्या मतलब होगा। तो Prime Minister Narendra Modi holds a mess at a public meeting in Hoshiarpur of Punjab on Thursday. ये सिंपल है, पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे वर्ड याद कर सकते हैं, hold a road show, road show करना, होल्ड अ मीटिंग, मीटिंग करना, उसी तरह से होल्ड अ मेस, तो आप बताएंगे कमेंट सेक्शन में। और ऊपर एड्रेस आ रहा है संबोधित करना। तो ये सारे वर्ड क्लियर हो गए आपको। अब आ जाइए मेन न्यूज़ की तरफ। कर्टेन्स केम डाउन, कम का सेकेंड फॉर्म केम, कर्टेन का मतलब होता है पर्दे, पर्दे जो हैं वो गिर चुके हैं, तो इसका सीधा मतलब है जो भी अभी चल रहा था तो वो फिनिश हो चुका है। तो कर्टेन्स केम डाउन, तो पर्दे गिर चुके हैं ऑन थर्सडे, वीरवार को। ऑन किस पर, किस चीज़ पर गिरे हुए हैं, the high octane campaign. अच्छा वर्ड है हाई ऑक्टेन, इसका मतलब होता है जोरदार। ये वाला वर्ड पहले भी आया था। तो हाई ऑक्टेन कैंपेन मतलब प्रचार, जो ये जोरदार प्रचार है तो ये समाप्त हो चुका है। और कौन सा हाई ऑक्टेन कैंपेन, फॉर के लिए the Lok Sabha election, Lok Sabha election के लिए ये जो जोरदार अभियान है तो इसके लिए कर्टेन्स केम डाउन हो चुके हैं, यानी कि ये फिनिश हो चुका है प्रचार करना। आगे लिखा जा रहा है इस कैंपेन के बारे में, विच सो, जिसमें देखा पॉलिटिकल पार्टीज को ट्राई, कोशिश करते हुए, एंड और वीव नरेटिव्स, और नरेटिव्स वीव करते हुए। अब ये वीव क्या होता है, आपने जुलाहे देखे होंगे, वीवर्स उनको बोलते हैं। तो वो जैसे सिंपल भाषा में बोलता हूँ, स्वेटर बुनना, उसको हम बोलते हैं वीव the sweater या नीट the sweater. तो वो ये वीव नरेटिव्स, तो वीव का मतलब होता है बुनना, स्वेटर आप बुनते हैं। और नरेटिव्स क्या होता है, काफ़ी अच्छा वर्ड है, इसका मतलब होता है वर्णन करना किसी चीज़ के बारे में, जिसका बोलते हैं the description of events in a story. तो मतलब जो भी घटनाएं हैं, इवेंट्स हैं, उनका डिस्क्रिप्शन, उनका वर्णन, उनको बताना एक स्टोरी की तरह से, तो उसको बोलते हैं नैरेटिव्स। तो ऐसे कई कह रहे हैं कि देखा गया पॉलिटिकल पार्टीज़ को कोशिश करते हुए और बुनते हुए ऐसे ऐसे नैरेटिव्स को, मतलब एक तरह से जो कहानियों के रूप में पेश करना घटनाओं को, तो वो करते हुए देखा गया। और ये नैरेटिव्स कौन से थे? ऑफन, अक्सर, एक्रीमोनियस, एक्रीमोनियस थे। अच्छा वर्ड है, याद करना चाहिए। तो मेरे बताने से पहले अगर ये भी कमेंट कर सके तो बहुत अच्छा, नहीं कर सकते तो बता देता हूँ। एक्रीमोनियस का मतलब होता है एक तरह की फीलिंग, एंग्री एंड बिटर। ठीक है, आप जब किसी के बारे में भाषण देते हैं, आपने देखा है पॉलिटिशियंस एक दूसरे के बारे में किस तरह से फीलिंग्स को एक्सप्रेस करते हैं, वो बड़ी तीखी होती है, कड़वी होती है, गुस्से वाली होती है, उसी को बोलते हैं एक्रीमोनियस। सिंपल भाषा में बोले तो एंग्री एंड बिटर, बिटर मतलब कड़वा, तो कड़वी और गुस्से वाली। तो ऐसे नैरेटिव्स। ओवर, पर, किस चीज़ पर? इश्यूज, मुद्दों पर। कौन से मुद्दे? रेंजिंग, जो कि हैं फ्रॉम कास्ट से लेकर, कास्ट मतलब जाति, रिलीजन मतलब धर्म, धर्म तक, रिजर्वेशन आरक्षण तक, एंड सिटीजनशिप तक मतलब नागरिकता तक। तो रेंज का मतलब क्या होता है, जैसे यहाँ से लेकर यहाँ तक, तो ये सारी एक रेंज होगी। तो ranging from caste, religion, reservation and citizenship, तो ये सारे मुद्दे उठाए गए, तो ये नैरेटिव्स बुने गए, तो ऐसा देखा गया इन सबको। क्लियर हो गया सारा। तो यहाँ पर विच जो है ये रिलेटिव प्रोनाउन है, सो लगा है वर्ब की सेकंड फॉर्म, और बाकी तो I think बता ही दिया मैंने आपको। अब आगे आ जाइए, this seventh and last phase, ये जो सातवां और आखिरी फेस है, चरण है, ऑफ वोटिंग, वोटिंग का, चुनाव करने का, will be held, ये होगा, ये तो हमने ऊपर भी पढ़ा था, हेल्ड यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म है, will be लगा हुआ है, तो ये हो गया हमारा फ्यूचर इंडेफिनिट पैसिव वॉइस का। तो सातवां और आखिरी फेज जो वोटिंग का है वो होगा ऑन सैटरडे, शनिवार को, 457 सीट्स, इतनी सीटों के लिए, इन 8 स्टेट्स, 8 राज्यों में और यूटीज़ में, यूनियन टेरिटरीज में, इंक्लूडिंग जिसमें शामिल है इन वाराणसी, इनकी यहाँ पे जरूरत नहीं है because यहाँ पे ऊपर इन आ ही चुका है, तो इंक्लूडिंग जिसमें शामिल है वाराणसी, और वाराणसी कौन सा, वेयर जहाँ पर Prime Minister Narendra Modi is seeking, जहाँ पे मोदी सीक कर रहे हैं, मांग कर रहे हैं री इलेक्शन की, मतलब फिर से चुनाव की, फॉर अ थर्ड टर्म, तीसरे कार्यकाल के लिए। तो याद हो गया ये वर्ड आपको, थर्ड टर्म is तीसरा कार्यकाल, सीक री इलेक्शन मतलब मांगना फिर से चुनाव, इंक्लूडिंग मतलब शामिल होना, और इसके अलावा ये तो मैंने आपको बता ही दिए, क्लियर हो गया यहाँ तक। अब आ जाइए नेक्स्ट। तो ये कह रहे हैं कि ये जो वाराणसी है, फिर देखिए कोमा लगा दिया यहाँ से यहाँ तक, नहीं इसके बाद ये यहाँ ख़त्म हो चुका है। Among these seats, in seats में से the BJP had won, BJP ने जीती थी 25 इन 2019 में। तो 2019 में 25 सीटें जीती थी बीजेपी ने। Among these seats, in seats में से, अमंग एक प्रेपोजिशन है जिसका मतलब क्या होता है, में से, बिटवीन मतलब दो में से एक, और अमंग मतलब अगर दो से ज़्यादा हो जाए उनमें से, उनके बीच से। अब आ जाइए next, the two constants. Constant क्या होता है, जो बदलता नहीं है, ठीक है, आप जिसको बोलते हैं स्थिर। तो टू कॉन्स्टेंट्स, दो स्थिर हैं, स्थिर स्थितांत पता नहीं क्या बोलते हैं इसको हिंदी में एग्जैक्ट, सिंपल भाषा में बता देता हूँ। मतलब जो सिचुएशन जो नहीं बदलती, एक ऐसी सिचुएशन जो नहीं बदलती है, वैसी रहती है। तो दो कॉन्स्टेंट्स, जो दो मतलब कांस्टेंट चीज़ें वर, ठीक है, दो चीज़ें थी in the nearly 2 month campaign, कह रहे हैं करीब करीब 2 महीने का जो ये अभियान है, कैंपेन है, इसमें दो चीज़ें थी। वर का मतलब थी, क्या थी? अब देखिए वर के बाद द लगा हुआ है, इसका मतलब द लगा है तो ये जो है आगे नाउन का काम कर रहा है। तो क्या क्या दो चीज़ें थी? सियरिंग हीट मतलब भीषण गर्मी, अच्छा वर्ड है, आपको याद करना चाहिए, सियरिंग हीट भीषण गर्मी। तो ये दो कांस्टेंट चीज़ें थी, पहली भीषण गर्मी एंड और दूसरी low voter turnout. Turn out का मतलब क्या होता है? उपस्थिति, मतलब हाजिर, जिसको आप बोलते हैं प्रेजेंस। तो लो वोटर टर्नआउट मतलब जो प्रेजेंट होना था, उपस्थिति थी वोटर्स की, वो लो थी। तो ये दो चीज़ें हर जगह देखने को मिली, पहली भीषण गर्मी और दूसरी वोटर्स का कम मात्रा में आना। एज कंपेयर्ड, अगर तुलना की जाए तो विद the 2019 figure, figure मतलब आंकड़े, 2019 के जो आंकड़े हैं अगर उनसे तुलना की जाए तो ये दो चीज़ें कांस्टेंट थी। क्लियर हो गया सारा। यहाँ पे the two constants subject है, वर लगा हुआ है, उसके बाद ये दो चीज़ें, ये नाउन है, तो ये हमारा सिंपल टेंस। आगे है voting has been completed, voting पूरी हो चुकी है। यहाँ पे हैज़ बीन लगा हुआ है, और ये वोटिंग है, कंप्लीटेड वर्ब की थर्ड फॉर्म लगी है, तो ये हमारा present perfect tense passive voice का। तो वोटिंग कंप्लीट हो चुकी है इन 486 सीट्स, इतनी सीटों पर वोटिंग पूरी हो चुकी है इन 28 स्टेट्स में एंड यूटीज़ में। ये सिंपल था। आगे the turn out, इसका मतलब उपस्थिति, उपस्थिति यानी कि प्रेजेंस जो है, एक और वर्ड होता है इससे जुड़ा हुआ टर्न कोट, जिस जो नेता होते हैं TURN turn COAT turn coat. Turn coat का मतलब होता है दल बदलू, लेकिन टर्न आउट का मतलब होता है कितनी मात्रा में कोई आया है, यानी कि उपस्थिति। तो उपस्थिति जो है in the first 6 phases, 6 phases में वॉज, वो क्या कितने आंकड़े थे, 66, 60, मतलब पढ़ सकते हैं आप इतने इतने आंकड़े रिस्पेक्टिवली। रिस्पेक्टिवली का मतलब होता है जैसे पहले लिखा हुआ है 66, तो फर्स्ट फेज में 66 थे, फिर लिखा हुआ है 66.71%, फिर दूसरे फेज में इतने थे, तीसरे में, चौथे में, पांचवें में, छठे में। तो रिस्पेक्टिवली लिखने का मतलब है हम पूरे सीक्वेंस में बता रहे हैं, ठीक है। तो उपस्थिति पहले 6 चरणों में इतनी इतनी रिस्पेक्टिवली थी। आगे लिखा है मिस्टर मोदी हेल्ड, मिस्टर मोदी ने हेल्ड किए 206 रैलीज। तो मोदी ने 206 रैलीज करी, इवेंट्स करे एंड रोड शोज करे, तो ये सब किया ड्यूरिंग the campaign, अपने प्रचार के दौरान। पीरियड, पीरियड मतलब होता है काल, मतलब समय। तो कैंपेन के समय उन्होंने इतने रैलीज, इवेंट्स और रोड शोज करे। मोदी यहाँ पे सब्जेक्ट है, हेल्ड वर्ब की second form past indefinite active voice. आगे है ही हेल्ड, तो उन्होंने की, ही सब्जेक्ट हेल्ड वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो उन्होंने की his last rally, अपनी आखिरी रैली इन होशियारपुर में ऑफ पंजाब, पंजाब के होशियारपुर में आखिरी रैली करी ऑन थर्सडे को। नेक्स्ट है the prime minister headed, तो प्रधानमंत्री हेडेड मतलब चले गए, कहाँ पे, टू कन्याकुमारी, कन्याकुमारी चले गए इन तमिलनाडु में। क्यों? टू मेडिटेट, मेडिटेट करने के लिए, ध्यान करने के लिए, ऑन the Vivekananda rock, जो विवेकानंद चट्टान है, मेमोरियल जो है जहाँ पे स्वामी विवेकानंद ने ध्यान किया था, तो वहाँ पे मेमोरियल मतलब यादगार, स्मारक बोल देते हैं, तो वहाँ पे ध्यान करने के लिए चले गए टिल जून 1, 1 जून तक। ओपोजिशन, ओपोजिशन मतलब विपक्षी, विपक्ष जो ओपोजिट में खड़े हुए हैं। ओपोजिशन पार्टीज, विपक्षी जो दल है, have raised concern, concern मतलब चिंता, रेज मतलब जताना या उठाना, तो उन्होंने चिंता उठाई है यानी कि चिंता जताई है with the election commission, election commission के साथ।
एज क्योंकि मिस्टर मोदीज मेडिटेशन, मोदी का जो ध्यान मेडिटेशन है, कोइंसाइड्स वो मेल खाता है, मेल खाता है किससे? With the silent period. Period मतलब काल, साइलेंट मतलब एकदम शांत, मतलब बिना शोर शराबे के। तो इसका एग्जैक्ट मतलब क्या है, तो थोड़ा सा अजीब सा है ये सेंटेंस, तो अगर आपको एग्जैक्ट सेंस समझ में आई है तो आप बता सकते हैं, मुझे तो नहीं समझ में आई। हाँ, रूल पूरा समझ में आ रहा है। कह रहे हैं कि ओपोजिशन पार्टीज़ जो हैं उन्होंने इलेक्शन कमीशन के साथ चिंताएं जताई है। हैव लगा हुआ है, रेज्ड वर्ब की थर्ड फॉर्म लगाई है, प्रेजेंट परफेक्ट एक्टिव वॉइस। फिर एज लगा दिया क्योंकि, क्यों चिंताएं जताई है? क्योंकि मोदी जो है उनका ध्यान कोइंसाइड्स मेल खाता है, मतलब मिलता जुलता है किससे? The silent period. अब ये साइलेंट पीरियड कौन सा है पता नहीं, तो उससे मेल खाता है। तो चलो जो भी है आगे देखते हैं। Congress leader Rahul Gandhi addressed, Rahul Gandhi जो है कांग्रेस के लीडर, इन्होंने संबोधित किया, एड्रेस किया his last public programme, अपने लास्ट पब्लिक प्रोग्राम को एट, कहाँ पर, लोकेशन के लिए हम एट लगाते हैं, छोटी लोकेशन के लिए एट अ विलेज, एक विलेज में, इन खटकर कला, एक खटकर कला एक जगह है, ऑफ पंजाब, पंजाब का। तो इस जगह अपना आखिरी पब्लिक प्रोग्राम को संबोधित किया, एड्रेस किया। और ये कौन सी जगह है? The birth place of Bhagat Singh, Bhagat Singh के जो बर्थ प्लेस है। तो ये था हमारा आज का न्यूज़पेपर। तो उम्मीद है आपको ये सारे वर्ड समझ आए। एक याद कर लीजिए, एड्रेस संबोधित करना, छोटी जगह के लिए एट का यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा रेज कंसर्न मतलब चिंता जताना, मेमोरियल मतलब स्मारक, मतलब जो यादगार कोई चीज़ होती है। इसके अलावा टर्न आउट, टर्न आउट का मतलब हो गया उपस्थिति, हाजिरी। और इसके अलावा बाकी I think एक ये वर्ड है नीचे, कोइंसाइड्स, मेल खाना, और कैंपेन अभियान। बाकी I think मैंने सब बता दिया आपको। तो ये थी हमारी आज की the Hindu newspaper से आज की लेटेस्ट न्यूज़। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। और मैंने आपसे एक वर्ड पूछा था, ये देखिए इमेज में यहाँ पे लिखा हुआ है, ये मतलब आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। So thank you so much for watching this video till end. अब मिलते हैं अगली वीडियो में। और कोर्स ज्वाइन करना है तो आप become English champion app download करके कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you so much, मिलते हैं अगली वीडियो में।